हेलो फ्रेंड्स, मैं Harmeet Thapar hashtag Indiadreams channel में आप सब लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आप सबको नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। इस अवसर पर हम आपके लिए लेके आए हैं नवरात्रि स्पेशल व्रत का सैंडविच रेसिपी। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना।
Vrat ka Sandwich बनाने के लिए हमने लिए हैं उबले हुए आलू। मीडियम साइज के सात आठ आलू हैं ये, जिन्हें हमने दो तीन घंटे पहले उबाल लिया था और अब कद्दूकस कर लेते हैं। अब एक पैन में डालेंगे दो कटोरी पानी। इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच घी। जो भी आप व्रत में खाते हैं घी या ऑयल, वही डालें। अब इसमें डाल देंगे वन टीस्पून जीरा और सेंधा नमक स्वाद अनुसार, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और दो कटी हुई हरी मिर्च। दो टेबलस्पून डाल देंगे इसमें हरा धनिया और अब डालेंगे वन टीस्पून अदरक का पेस्ट। मिक्स करेंगे और एक दो उबालियाँ आने देंगे पानी में। पानी अच्छे से उबल गया। अब गैस को सिम पर कर देंगे या कुछ सेकंड के लिए गैस को बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे समा के चावल का आटा, यानी राइस फ्लोर। व्रत वाला आटा है ये चावलों का। अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और तब तक इसको चलाते रहना जब तक ये डो की शेप में नहीं आ जाता। ये बहुत ही जल्दी पानी को सोख लेगा। ऐसा करने से चावलों का कच्चापन निकल जाएगा, जिससे कि सैंडविच का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आटा डो की शेप ले रहा है तो अब इसमें डाल देंगे जो हमने कद्दूकस किए थे आलू। डेढ़ कटोरी के करीब हो गए हैं ये। इन्हें भी अच्छे से मिक्स करेंगे और गैस को बंद कर लेना है। अब व्रत के चावलों का आटा आसानी से बाजार में मिल जाता है और अगर आपको ना मिले तो चावलों को घर पर ही आप ग्राइंड कर लें। व्रत के अलावा भी आप इस रेसिपी को यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई भी चावल का आटा आप यूज़ कर लें और अपने मनपसंद के मसाले, चाट मसाले वगैरह डाल लें। कढ़ाई नीचे उतार ली है अब हमने और ग्रीस की हुई प्लेट में मिक्सचर को शिफ्ट कर देंगे। थोड़ी देर मिक्सचर को ठंडा होने देंगे। थोड़ा ठंडा होने के बाद अब हाथों को ग्रीस कर लेंगे और इसे थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। इस रेसिपी में जो हमने इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं, अगर आप व्रत में उन्हें यूज़ नहीं करते तो प्लीज़ उन्हें स्किप करें। मिक्सचर को अब फैला लेंगे प्लेट में और शेप दे देंगे रेक्टेंगल या स्क्वायर। ऊपर से इवनली फैला लेना है और साइडें भी सेट कर लेनी है।
आप अपनी मर्जी से अपनी मनपसंद की कोई भी शेप दे सकते हैं। अब हम इसे कट कर लेते हैं, पीसेस निकाल लेंगे इसके। सैंडविचेस के साथ अगर व्रत की हरी चटनी बनानी है तो उसके लिए एक कटोरी हरा धनिया, वन फोर्थ कटोरी पुदीना, सेंधा नमक, छोटा सा अदरक का पीस, दो तीन हरी मिर्च, नींबू या दही डालें दो तीन चम्मच और ग्राइंड कर लें। ये आपकी चटनी तैयार हो गई है। पीसेस की कटिंग हो चुकी है। उधर हमने तवा भी रख दिया है गैस पर गर्म करने के लिए। पीसेस को एक प्लेट में रख लेते हैं। मिक्सचर अच्छे से ठंडा हो जाए तभी पीसेस को निकालें, आराम से निकल जाएंगे। अभी तीन या चार पीस हम निकाल लेते हैं प्लेट में। इधर तवा भी गर्म हो चुका है। एक चम्मच घी को फैला लेंगे तवे पर और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम कर देंगे। अब तीन से चार पीस, जितने भी पीसेस आराम से आ जाएंगे तवे पर उतने पीस हम डाल देंगे। जब नीचे वाली साइड से हल्के गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाएंगे तो पीसेस को हम पलट देंगे और दूसरी तरफ से भी पीसेस को गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट करेंगे। जितना ये पीसेस सिक रहे हैं तवे पर उतना हम बाकी पीसेस को प्लेट में निकाल लेते हैं। और अब ये पीसेस दोनों तरफ से अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। ये देखिए, बहुत ही कम तेल में हमारा ये ब्रेकफास्ट व्रत के सैंडविच तैयार हो गए हैं। बाकी दो बैचेस को भी हमने तैयार कर लिया है। गैस पर दो तवे रखकर ये सेकंड बैच निकाल लिया है अब, और ये लास्ट बैच भी तैयार हो गया है। अब हम अपने हेल्दी सैंडविचेस को प्लेट में निकाल लेते हैं, सर्व कर देते हैं।
हमने हमारे सारे सैंडविचेस को सर्व कर लिया है। आशा करता हूँ आपको वीडियो रेसिपी पसंद आएगी। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ। अब के लिए अलविदा। Have a lovely day. हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट करना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में अपने व्यू जरूर लिखें। सुखी रहें, स्वस्थ रहें, खुश रहें। Thanks for watching. God bless you all. Stay fit, healthy, strong, blessed, happy as always. Bye.